Please sarap sapara sarapakara sarapakara sarapaka sarapakara sarapakara.
So hello guys, कैसे हो? Welcome to the blog. तो मैं अभी सो के उठ चुका हूँ, नहा वहा के भी रेडी हो चुका हूँ। तो मैं अभी जा रहा हूँ चाय पीने के लिए। एंड आज का मौसम अभी तो ठीक है, लेकिन देखते हैं बाद में कैसा होता है मौसम। तो अभी मैं आया हूँ चाय पीने के लिए। एंड बैक साइड में पर्दा नहीं दिख रहा होगा क्योंकि वो अभी धोने के लिए रखा गया पर्दा, इसलिए अभी मतलब ऐसे खुला हुआ है। एंड इस तरफ से लाइट आ रहा है, इसलिए उतना फोकस मतलब ठीक ठाक लाइटिंग मतलब नहीं आ रहा है क्योंकि बैक साइड में लाइट है। एंड साउंड उतना क्लियर नहीं आ रहा होगा क्योंकि फैन चल रहा है एंड बाहर में दोनों भाई थोड़ा हल्ला कर रहे हैं यहाँ पे, इसलिए साउंड उतना क्लियर नहीं आ रहा हो। आपको आवाज़ आ रहा होगा बैकग्राउंड में कि दोनों चिल्ला रहे हैं यहाँ पे। तो मैं अभी फटाफट चाय ख़त्म करता हूँ एंड चलता हूँ दुकान में। तो अभी मैं चाय गर्म कर रहा हूँ, फिर नीचे ले जाना चाय पापा के लिए एंड और एक भैया है उनके लिए। तो अभी चाय गर्म हो रहा है, तो यहाँ पर गर्म हो रहा है चाय। तो मैं चाय लेके दुकान में आ गया एंड सबको चाय पी भी लिए। एंड अभी ब्रेकफास्ट करने जाएंगे थोड़ी देर बाद। तो मैं अभी दुकान से आ गया हूँ नाश्ता करने के लिए। मैं जा रहा हूँ मैं ब्रेकफास्ट करने के लिए। तो अभी मैं ब्रेकफास्ट करके फटाफट फिर जाना पड़ेगा मुझे दुकान। तो नाश्ता मैंने कर लिया, अभी मैं जा रहा हूँ दुकान एंड टिफ़िन लेके जाना है आज दुकान में। तो अभी जा रहा हूँ मैं दुकान टिफ़िन लेके। तो मैं अभी टिफ़िन दे के आ गया एंड अभी फिर दुकान में हूँ मैं अभी। एंड अभी टाइम हो रहा है ग्यारह बजने में अभी दस मिनट है अभी। तो बाहर से अभी मैं घर पे आया हूँ एंड इतना बाहर में इतना ज़्यादा गर्मी है, मतलब मत ही पूछो। और एंड बाहर मम्मी को लेके मंदिर गया था, जो कि मतलब स्कूल के सामने हनुमान मंदिर था, वो बंद था। एंड फिर वहाँ पे नहीं हुआ तो फिर हम लोग वाराणसी लेके वहाँ पे गए। तो ये इतना दूर जाने मतलब थोड़ा सा डिस्टेंस में ही मतलब इतना ज़्यादा गर्मी। तो मंदिर से आने के बाद थोड़ा मुँह हाथ धोया, अभी थोड़ा मतलब ठीक लग रहा है। एंड अभी मैं वीडियो बनाने के लिए मैं फ़ैन को भी नहीं चलाया, इसलिए थोड़ा और गर्मी लग रहा है यहाँ पे। यार मतलब इतना ज़्यादा गर्मी है, मतलब देख सकते हैं अभी इतना मैंने मुँह हाथ धो के आया फिर भी मतलब पसीना मतलब गिर ही रहा है अभी भी, बहुत ज़्यादा गर्मी है। एंड इधर से लाइट आ रहा है क्योंकि पर्दा मैंने आज निकाल दिया था, सब धोने के लिए गया था। तो अभी धो धा के सब आ गया पर्दा, अभी मैं पर्दा लगा दूंगा। तो यहाँ था पर्दा, तो अभी मैं पर्दा लगा देता हूँ। तो अभी लगा दिया मैंने पर्दा, तो ये रहा, मैंने पर्दा लगा दिया है। तो अभी मैं जा रहा हूँ स्कूटी मैकेनिक के पास क्योंकि मेरा स्कूटी थोड़ा सा प्रॉब्लम दे रहा है, आवाज़ आ रहा है थोड़ा सा, तो मैं उसको ठीक करा लेता हूँ फटाफट। एंड अभी मैं जा रहा हूँ उसके पास, तो चलिए चलते हैं अभी। तो मैकेनिक का शॉप ज़्यादा दूर नहीं है मेरे घर से, थोड़ा दूर ही है। तो चलिए चलते हैं उनके पास एंड स्कूटी को दिखाते हैं कि क्या प्रॉब्लम है स्कूटी में। तो मैं गया था मैकेनिक के पास, लेकिन दुकान बंद था, तो फिर कल जाऊंगा, देखता हूँ कि कल खुला रहता है कि नहीं। मेरे को घर के लिए कुछ सामान भी लेने गया था, वो भी लेके मैं आ गया हूँ।
तो ये रहा सामान, तो इसको लेकर भी मैं किचन में दे देता हूँ। तो अभी मैं और अंश, मतलब इसका नाम है अंश, तो मैं और अभी अंश बैठे हैं यहाँ पे। बहुत गर्मी लग रहा है, इसको भी थोड़ा ज़्यादा ही गर्मी लग रहा है एंड इसलिए मैं इसको लेके आया हूँ इधर। एंड अंश जब से खड़ा होना सीखा है तब से मतलब बस कुछ ना कुछ पकड़ के खड़ा होना ही चाहता है। इधर आओ, इधर आओ अंश, ये लो, इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ। तो मुझे डराता है ऐसे करके। जब से मतलब खड़ा होने के लिए सीखा है, मतलब पहले मैंने एक शॉर्ट वीडियो में भी था, तो उस वीडियो उस दिन मतलब फर्स्ट टाइम वो खड़ा हुआ था। एंड जब से ये खड़ा होना सीखा है तब से मतलब खड़ा होना ही चाहता है कुछ ना कुछ पकड़ के। एंड बेडशीट नहीं है क्योंकि मैंने उसको भी धो दिया था एंड अभी सूख रहा है, तो सूखने के बाद फिर मैं बेडशीट भी लगा दूंगा। तो ये बस खड़ा होना चाहता है, लेकिन मतलब कभी नहीं होते थे कि गुस्सा हो जाता है। तो ऐसे पकड़ के जब भी हो सके ये मतलब ये खड़ा ही होता है, जब भी बेड पे आएगा मेरा तो ये ऐसे ही खड़ा होने का कोशिश करता है। इसको अभी गोद में उठना है इसलिए ऐसे कर रहा है। आओ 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 आओ, गुस्सा हो रहा है। आओ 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 आओ, गोद में लूँगा, आओ आओ, देखिए नहीं आ रहा है अभी, आओ आओ, गुस्सा हो रहा है। अभी मैं इसको गोद में ले लिया तो ये चुप हो गया अभी। तो इसको मतलब गोद में उठा था इसलिए चिल्ला रहा था। तो अभी लंच हो गया तैयार और मैं और अंश जा रहे हैं लंच करने के लिए। यानी इसको भी अभी रहना नहीं है रूम में, इसलिए रो रहा है। खाना है इसको, खाना है इसलिए। कहाँ जा रहा है, कहाँ जा रहा है, कहाँ जा रहा है? तो मैंने अभी लंच कर लिया है। लंच थोड़ा हेवी था, चिकन था इसलिए थोड़ा ज़्यादा मैंने खा लिया। तो खाना खा लेने के बाद ही सारा ज्ञान मतलब याद आता है कि मतलब ज़्यादा नहीं खाना चाहिए, लिमिट से उतना जितना हो उतना खाना चाहिए। लेकिन खाना जब सामने रहता है तो मतलब सारा लिमिट बाद में रहता है, लेकिन पहले मतलब जितना खाना है खाओ भाई, उसके बाद देखा जाएगा जो होगा। और फिर खाना खाने के बाद वही सेम डायलॉग कि ज़्यादा खा लिया ये वो जो भी।
तो फैन का आवाज़ आ रहा है बैकग्राउंड में, क्योंकि मतलब इस ये रूम अभी बहुत ज़्यादा गर्म होकर रखा है, इसलिए मैं फ़ैन चला दिया हूँ। तो नॉइज़ आ रहा होगा थोड़ा थोड़ा। शायद रात को बारिश दे देगा, क्योंकि मतलब उतना मतलब करकराता धूप नहीं निकल रहा है अभी, क्योंकि मतलब ऐसा लग रहा है मतलब थोड़ा कम है धूप, मतलब ऐसा लग रहा है जैसे मतलब रात को बारिश दे देगा वैसा वाला धूप है, मतलब थोड़ा डीम है। एंड इतना गर्मी है, एंड ऊपर से फ्रिज भी ख़राब हो चुका है। ख़राब नहीं हुआ मतलब जो ठंडा करने के लिए क्या गैस रहता है मुझे ठीक से पता नहीं, तो वो गैस ख़त्म हो गया। मतलब अभी ठंडा मतलब उतना नहीं होता है, जैसे थर्टी फाइव फोर्टी परसेंट ऐसा होता है, पूरा ठंडा नहीं होता, नॉर्मल में ही रहता है, नॉर्मल से थोड़ा कम ही रहता है। तो शायद वो गैस कुछ ख़त्म हो गया उसमें, तो वो रिफिल करवाना पड़ता है। तो मैंने मैकेनिक को बोला था, लेकिन अभी आज आया नहीं, तो शायद कल आएगा वो। तो अभी बज चुका है चार एंड सारा दुकान सब बंद हो चुका है। अभी मैं जस्ट सो के उठा हूँ एंड अभी बज रहा है शाम का छः एंड बाहर में खिड़की के बाहर मैंने देखा एंड बहुत ही सुंदर होकर रखा है सनसेट, एंड येलोइश और ऑरेंज कलर में होकर रखा है। तो मैं आपको दिखाता हूँ कैसा है बाहर का view.
Sometimes I'm selfish, get jealous. I feel a little helpless. My whole world has shifted again.
तो कैमरे में उतनी अच्छी तरह से नहीं दिख रहा है सनसेट का कलर, लेकिन नेकेड आई में बहुत ही सुंदर लग रहा है अभी का टाइम में। एंड गर्मी अभी थोड़ा सा कम है सुबह के मुकाबले से, अभी थोड़ा कम है, लेकिन इतना भी कम नहीं, लेकिन हाँ कुछ हद तक तो कम हुआ है अभी। तो मैंने अभी ऊपर आया तो मैंने देखा कि बारिश दे रहा था, मतलब थोड़ा थोड़ा अभी दे रहा है एंड पहले भी दे चुका था। तो कुछ कुछ पार्ट मतलब टीन उन घर उर भीगा हुआ है। तो मैं इतना नींद से सोया था, मुझे मालूम भी नहीं चला कि बारिश दिया था। तो इस वजह से थोड़ा मौसम ठंडा हो गया अभी एंड थोड़ा थोड़ा हवा भी आ रहा है, ठंडा हवा भी। तो मैं अभी यहाँ पे बैठा हूँ। तो अभी देखते हैं किचन में हो क्या रहा है। तो चाय बनने का प्रिपरेशन हो रहा है यहाँ पे। तो अभी शाम का सात बज चुका है एंड ब्लॉग को करते हैं यहीं पे एंड। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, till then be safe.
Whole world has shifted again. Now I drive back to an empty room.